Hello everyone, आप सब कैसे हैं? नमस्कार आप सभी को, सत श्री अकाल और आदाब भी। और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ एक ब्रेकफास्ट की रेसिपी जो है सबकी फेवरेट, और मैंने आपको दिखाया भी था ग्रॉसरी जो मैंने आइटम्स आप लोगों को दिखाए थे कुछ दिन पहले, शेयर किया था आप लोगों के साथ। बस उसी में से मैं निकाल करके आज बनाने वाली हूँ एक ब्रेकफास्ट की रेसिपी। बच्चों को और बड़ों को भी बहुत ही पसंद होता है और शॉर्टकट में बनने वाला। तो आप लोग भी बनाइए घर पे और खिलाइए सबको, खुद भी खाइए। और आप लोगों को कैसा लगता है ये ज़रूर बता सकते हैं। और सबसे ज़रूरी ये कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और एक लाइक भी दे सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए हम आगे बढ़ जाते हैं।
तो कढ़ाई मैंने बैठा ली है पहले से ही, तो कढ़ाई गर्म हो गया और मैंने इसमें ऑयल ऐड कर दिया है।
और इसमें मैंने तेल ऐड कर दिया है। तेल आप क्वांटिटी के अनुसार ले सकते हैं जितना आप बना रहे हो। और इसमें मैंने तड़का लगा दिया है जीरे का। तेल मैंने 1 टेबल स्पून ऐड किया है इसमें ऑयल। और ये मैंने हाफ टी स्पून टर्मरिक का पाउडर ऐड कर दिया है। और ये कुछ वेजिटेबल्स है जो मैंने कट करके रखे हैं। तो ये मेरे पास कॉलीफ्लावर एंड पटेटोज़ हैं जिनको अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू और गोभी है। वेजिटेबल्स आपके पास जो भी हो उस तरह से आप ले सकते हैं। और ढक करके कुछ देर के लिए मैं इसे भून लूँगी ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और जल्दी से पक जाए। नूडल्स के लिए आपके पास जो भी सब्जियां हों वो आप ले सकते हैं। मेरे पास जो अवेलेबल था वो मैं ले रही हूँ। और ये मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में ऑनियंस को कट कर लिया है। जब आलू और गोभी अच्छे से फ्राई हो जाए, आपको लगे कि हल्का सा सॉफ्ट हो गया है, तो उस समय आप इसमें प्याज को ऐड कर दें, ऑनियन को, क्योंकि ऑनियन हमको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। थोड़ी देर हमको इसी तरह भून लेना है डाल करके ऑनियन को। सुबह के ब्रेकफास्ट या शाम के लिए ये बहुत ही अच्छा है। अब बना करके आप बच्चों को भी दे सकते हैं और ख़ुद भी खा सकते हैं। अब इस समय मैं देखिए आपको दिखा दे रही हूँ कि मैं कौन से नूडल्स बनाने वाली हूँ। मैंने दिखाया आपको ये पतंजलि का Atta noodles है, कुछ दिन पहले मैंने आपको दिखाया ही था। और इस समय मैं अब इसमें डाल दूँगी कुछ सूखे मसाले। तो सूखे मसालों में मैंने इसमें डाल दिया है धनिया जीरा का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर, हल्का है थोड़ा थोड़ा ही। और इसके अंदर जो नूडल्स के पैकेट में जो मसाला मिला था उसका मैंने एक पैकेट यहाँ पर कट करके डाल दिया है।
और साथ ही इसमें मैं थोड़े अच्छे टेस्ट के लिए, अच्छे स्वाद के लिए ऐड करूँगी मैगी मसाला। मैगी मसाला का पैकेट था मेरे पास, वो मैं हमेशा ही ला करके रखती हूँ घर में। मैगी मसाला का स्वाद जो है बहुत अच्छा ही आता है, इसलिए मैंने इसमें थोड़े से मसाले के लिए मैगी मसाला भी ऐड कर दिया है। अब हल्का सा भून करके फिर ऊपर से हम इसमें देखिए टमेटोज़ मैंने चॉप किए हैं और ये हरे मटर हैं। हरे मटर ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप हटा सकते हैं। और टमाटर के ऊपर मैंने इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया है। सॉल्ट मैंने इसमें 1 टीस्पून लिया है। सॉल्ट आप टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए जितना आप बना रहे हो नूडल्स। उसके बाद हल्का सा ढक करके मैंने 5 मिनट पका लिया है। 5 मिनट नहीं, तकरीबन दो मिनट मैंने पकाया है। और बस मसाले को फिर से मैंने देखिए चला लिया। अब इस समय मैं इसमें ऐड कर दूंगी वाटर। वाटर मैंने इसमें ऐड किया है 2.5 ग्लास ऑफ वाटर। नूडल्स आप जितने ले रहे हैं उस तरह क्वांटिटी में आपको लेना होगा वाटर। वाटर डालने के बाद इसे हम पकने के लिए रख देते हैं। तब तक यहाँ पैकेट से मैं नूडल्स के निकाल ले रही हूँ। मैंने देखिए 2 ही नूडल्स निकाले हैं जो रहता है, और उसे टुकड़ों में तोड़ ले रही हूँ ताकि ये जल्दी से अच्छे से पक जाए और खाने में सुविधा हो। आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं। और पानी में देखिए उबाल आ गया है। ढक करके मैंने कुछ देर पका लिया है पानी को, ताकि इसमें स्वाद आ जाए और वेजिटेबल्स भी अच्छे से गल जाएं। अब इसी समय मैंने इसमें ऐड कर दिया है नूडल्स को टुकड़ों में करके। आप चाहे तो अलग से नूडल्स को उबाल करके, बॉयल करके, पानी ड्रेन करके इसमें डाल सकते हैं, बिना पानी के मसाला फ्राई करके। बट मैं आज शॉर्टकट बना रही हूँ, बहुत जल्दी यम्मी बनने वाला स्ट्रीट फूड है ये। स्ट्रीट में आपको इसी तरह का नूडल्स खाने को मिलेगा, बहुत ही लाजवाब और टेस्टी लगता है। घर पर ज़रूर बनाइए और बताइए कि आपको कैसा लगा। अब आपको पकाना है जब तक कि इसका पानी ना सूख जाए। इधर मॉर्निंग में देखिए मैं नहा करके आके पूजा किया मैंने और बस किचन में घुस गई हूँ। किचन में आकर के मैं आने के लिए बना रही हूँ ब्रेकफास्ट और मेरे अपने लिए भी। और बिल्कुल पानी देखिए सूख गया है। इस समय मैंने इसमें डाल दिया है फ्रेश कोरिएंडर के पत्ते, धनिया के पत्ते, अगर आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं। तैयार है बिल्कुल मज़ेदार नूडल्स और ये हेल्दी भी है क्योंकि ये है Atta noodles. आप सब ट्राई ज़रूर करिए घर पर। और मैं आनी को सर्व कर देती हूँ क्योंकि वो बोल रही है मम्मी जल्दी खाने दो खाने दो, मुझे बाकी के भी काम है। सुबह तो लेडीज़ों को बहुत ज़्यादा काम होता है घर पर। मैं यहाँ ब्रेकफास्ट मैंने बनाया, बिल्कुल बन करके तैयार है यमी नूडल्स। और आनी इंजॉय कर रही है नूडल्स। नाश्ते के बाद मैंने इधर शुरू कर दिया अपना काम। आज मैंने कपड़े लगाए हैं तो बस फटाफट बाहर कपड़ों को डाल दे रही हूँ। उसके बाद मैं अपना नाश्ता करूँगी। आनी को मैंने दे दिया है।
तो आज मैंने आप लोगों के साथ अपनी मॉर्निंग रूटीन शेयर की है। वीडियो में आप लोगों ने देख ही लिया है। ब्रेकफास्ट मैंने बना करके दिखाया, नूडल्स जो लेकर के आया था, जो है Atta noodles, वो आपको पता ही है। और वीडियो
को ज़रूर देखिए, ज़रूर शेयर कीजिए और मेरा साथ ज़रूर दीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।